योगी सरकार कानून व्यवस्था को बहतर करने की कवायद में जोटी है कमिशनरी सिस्टम लागू कर रही है ताकि लोगों को वक्त पर सुरक्षा मिल सके लेकिन बहीं दूसरी तरफ गाजेबाद पुलिस के सरहाइन कोशिशों पर पनीता लगा रही है यह रपोर्ट देखे से इंसाफ की माँ माथे पर शिकन चेहरे पर छलकता दड़ आग से निकलती यह आसू और लड़कड़ाती जुबान से पूरी कहानी बया करते यह शब्द साफ जाहिर कर रहे हैं यह नहुने किसी अपने को खोया है वो भी उसे जो इस परिवार का एक लौता सहारा था दरसल गाज़ेबाद की कविनगर इलाके के बालाजी एंक्लेव के रहने वाले पवन शर्मा चार जन्वरी को घर से निकले लेकिन वो वापस लोट कर नहीं आए और दस दिन बाद भी मिले तु सिर्फ कपड़ी पर पुलिस वालों को यह हो रहा था सुबह आओ शाम को अगुछ नहीं किसीने कुछ नहीं बताए गाज़बास से चार तारिक सिलापता पवन शर्मा दिली में सरकारी कॉंट्रक्टर के तौर पर काम करते थे मृतक के भाई का आरोप है कि पुलिस ने वक्त रहते उनकी मदद नहीं की और वो पुलिस टेशन के चक्कर ही लगाते रहे यहीं नहीं पुलिस पर पवन शर्मा की लाश लावारिस समझ कर जलाने का भी आरोप है अब पीडित परिवार ने सीम योगी से इंसाफ की गुहार लगाई है वहीं पुलिस जाज की बाद कहकर मामली से पल्ला ज़ाट रही है यह पुलिस शर्मा नम की वेक्ती हैं थाना कभी नगरशित के रहने वाले पांच तारीकों इनके परिवारे जनों ने यह सुचना दी थी थाने पारा करके कि एक दिल पूर यानी चार तारीकों सायंकाल से लापता है और उनकी इस सुचना पर थाने पर उनकी गुफशुदगी पंजगत की गई थी और जाच की जा रहे थी उनकी CDR सबका एनालसिस किया जा रहा था और इस दोरान आज ये ग्यात हुआ है कि उनकी जो डेट बाड़ी है उसी नावली थाना चित में मिली थी और छे तारीकों उसी को लेकर के हमारी टीम रवाना है हम लोगों के द्वारा एक सुचना धाराओं में इसको पंजगत किया गया है अपने के खोने का दर्द क्या होता है और उस दर्द से उबढ़ना कितना मुश्किल होता है इस वक्त पवण शर्मा का परिवार इसी पीडा से गुज़र रहा है और ये पीडा सीधे पुलिस की लापरवाही के तरफ इशारा कर रही है ऐसे में देखना होगा इस परिवार को कब तक अंसाफ मिलता है गाजयवाद से समधाता अनिल चौधर के रिपोर्ट आर नाइन टीवी